यदि आप फुल कोर्स देखना चाहते हैं तो यहाँ चैनल के नाम पर क्लिक करें, जिससे आप चैनल पर पहुँच जाएंगे। जहाँ प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको कोर्सेज की लिस्ट मिल जाएगी। हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रवर्तक प्रवर्तक ई शिक्षा के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत करता हूँ। इस वीडियो में हम जानेंगे डायरेक्ट सेंटेंस के तीन प्रकार। तो डायरेक्ट सेंटेंस क्या होते हैं, ये किस प्रकार के होते हैं और इनके प्रकार कौन-कौन से हैं, इसी को हम जानेंगे। डायरेक्ट सेंटेंस वे होते हैं जो डायरेक्ट हम सामने वाले व्यक्ति को बोलते हैं। मतलब जब व्यक्ति या जिसको बोल रहे हैं वो हमारे सामने है या हम आमने सामने किसी से बात करते हैं तो वो डायरेक्ट सेंटेंस होते हैं। सीधे हम सामने वाले को बोलते हैं, ना कि किसी के बारे में बोलते हैं। दूसरी चीज़, डायरेक्ट सेंटेंस जो होते हैं वो कमांड और रिक्वेस्ट वाले होते हैं। मतलब डायरेक्ट सेंटेंस किस प्रकार के होते हैं, किसी को हम आदेश कर रहे हैं कि ये कर लो, वो कर लो, वहाँ बैठ जाओ, वहाँ चले जाओ, या फिर हम रिक्वेस्ट करते हैं तो बड़ों से हम रिक्वेस्ट करते हैं, छोटे को हम कमांड देते हैं। तीसरा पॉइंट है start from verb first form. जो डायरेक्ट सेंटेंस होते हैं वो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, मतलब वर्ब की तीन रूप होती है, वैसे आईएनजी फॉर्म को मिला के चार रूप। तो वर्ब की पहले फॉर्म से जो सेंटेंस चालू होते हैं सीधे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से चालू होते हैं। जैसे गो एक वर्ब है, गो टू स्कूल, तो ये एक डायरेक्ट सेंटेंस हुआ और सीधे हम सामने वाले को बोलते हैं और ये वर्ब से चालू हो रहा है तो ये डायरेक्ट सेंटेंस है। फिर अगली जो चीज़ है, ये वर्तमान समय की बात करते हैं। जो भी डायरेक्ट सेंटेंस होते हैं, सेंटेंस का मतलब होता है वाक्य, जो सीधे सेंटेंस या डायरेक्ट सेंटेंस होते हैं वो वर्तमान समय के वाक्य होते हैं। मतलब अभी हम जो बोल रहे हैं वर्तमान में, जिस समय हम बोल रहे हैं उसी समय की हम बात कर रहे हैं। जैसे यहाँ बैठ जाओ, वहाँ चले जाओ, तो ये वर्तमान की ही बात कर रहे हैं। परंतु कार खरीदी तो ये पहले की बात हो गई, वहाँ जाएंगे तो ये बाद की बात हो गई। तो ये भूतकाल और भविष्यकाल के वाक्य नहीं है, ये है आपके वर्तमान काल के वाक्य। जो जो डायरेक्ट सेंटेंस है वो वर्तमान समय, मतलब जब आप बोल रहे हैं उसी समय की हम बात कर रहे हैं, न कि पहले की और नहीं बाद की। तो डायरेक्ट सेंटेंस क्लियर होगा। अब हम देखेंगे डायरेक्ट सेंटेंस के प्रकार। तो डायरेक्ट सेंटेंस का पहला प्रकार है पॉजिटिव सेंटेंस या आपके सरल वाक्य या सकारात्मक वाक्य। तो इसमें किस प्रकार के सेंटेंस आते हैं, जैसे नॉर्मली जहाँ पे हम कुछ करने के लिए कहते हैं, जहाँ हम कुछ करने के लिए बोलते हैं वो आपके पॉजिटिव या सिंपल या सरल वाक्य हो जाएंगे। जैसे दरवाज़ा बंद करो, दरवाज़ा बंद करो, close the door. Close verb हो गई, वर्ब से चालू हो रहा है और क्या बंद करो? डोर, तो the door, close the door. Mobile बंद करें। कुछ सब्जियाँ खरीदें, बाय सम वेजिटेबल्स। यहाँ जूते उतारें, रिमूव शूज़ हियर। अब दूसरा प्रकार, दूसरा प्रकार होता है वो है आपका रिक्वेस्ट वाले या प्रार्थना वाले सेंटेंस। जब भी हम रिक्वेस्ट करते हैं तो हमेशा हम बड़ों से रिक्वेस्ट करते हैं या समान उम्र या छोटे से भी कर सकते हैं कभी-कभी। तो जब भी हम रिक्वेस्ट करते हैं या प्रार्थना करते हैं किसी से कुछ करने के लिए तो हम प्लीज़ शब्द का प्रयोग करते हैं और प्लीज़ शब्द को हम वाक्य के पहले या फिर बाद में भी बोलते हैं। और वैसे भी जब हम रिक्वेस्ट करते हैं तो हमारी भाषा या हमारी जो बोलने की टोन होती है, तरीका होता है, वो पोलाइट या नम्र होता है, सभ्य होता है, जिससे पता चल रहा है कि हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं। जैसे यदि हम कहेंगे बैठ जाइए तो ये रिक्वेस्ट हुआ, एक नम्र भाव हुआ। पर हम यदि हम बोल रहे हैं बैठो तो ये रिक्वेस्ट नहीं हुई। तो इस प्रकार बोलने के तरीके में रिक्वेस्ट दिखती है और साथ में आप आग्रह कर रहे हैं तो आप प्लीज़ शब्द को पहले या फिर बाद में बोलेंगे। जैसे कृपया यहाँ बैठिए, तो हम किससे प्रार्थना या रिक्वेस्ट कर रहे हैं तो इंग्लिश में बोलेंगे सिट हियर प्लीज़, या बोल सकते हैं पहले प्लीज़ बोलेंगे तो प्लीज़ सिट हियर। तो सभ्यता के साथ, नम्रता के साथ आपको रिक्वेस्ट करना है या फिर ऐसे नहीं करना है सिट हियर। तो रिक्वेस्ट आपको आराम से ही करनी है। और एग्जाम्पल हम देखते हैं। खिड़की बंद कर दीजिए please, please close the windows. तो सामान्यतः हिंदी में भी हम प्लीज़ शब्द भी बोलते हैं या फिर कृपया बहुत कम यूज़ करते हैं आजकल, प्लीज़ बोलते हैं। कृपया अपना पैर हटाइए, प्लीज़ मूव योर लेग. कृपया अपना बैग हटा कर रखिए, मतलब रास्ते में रखा हुआ है आप हटाने के लिए कह रहे हैं तो आप बोलेंगे प्लीज़ साइड योर बैग। मुझे नीला पेन दीजिए प्लीज़, या प्लीज़ मुझे नीला पेन दीजिए, give me blue pen please.
तो ये थे आपके रिक्वेस्ट और प्रार्थना वाले शब्द। अब जो तीसरा प्रकार है, वो है आपके नेगेटिव सेंटेंस या नहीं वाले सेंटेंस, जहाँ हम कुछ नहीं करने के लिए बोलते हैं। तो नहीं करने के लिए जब हम बोलते हैं तो हम डू नॉट, जिसका शॉर्ट फॉर्म होता है डोंट मतलब नहीं, या फिर नेवर, कभी नहीं, दो शब्दों का प्रयोग करते हैं। डायरेक्ट सेंटेंस में हम डोंट या फिर नेवर दो शब्दों का प्रयोग करते हैं, जहाँ पे हम नहीं करने का बोलते हैं तो डोंट या नेवर को हम वर्ब से पहले बोलते हैं। डायरेक्ट सेंटेंस के जो सेंटेंस है उसको हम वर्ब से चालू करते हैं, परंतु जब नहीं वाले वाक्य जो होते हैं उसके में पहले हम डोंट या फिर नेवर का यूज़ करते हैं। कभी नहीं बोलना है तो नेवर, और नहीं करना है ऐसा तो हम डोंट का यूज़ करते हैं। जैसे यहाँ मत खेलो, तो मत मतलब भी नहीं होता है, ऐसा मत करो वैसा मत करो, तो अब हम डोंट का यूज़ करते हैं। तो यहाँ मत खेलो, डोंट प्ले हियर, तो प्ले हमारी वर्ब थी, उसके पहले हमने डोंट बोला, और यहाँ के लिए हियर, डोंट प्ले हियर. गाना मत गाओ, डोंट सिंग. यहाँ मत खड़े रहो, डोंट स्टैंड हियर. बाहर मत जाओ, डोंट गो आउटसाइड. दोबारा मत पूछना, डोंट आस्क अगेन. चिल्लाओ मत, डोंट शाउट, या फिर शाउट वर्ब है, या फिर इसके लिए हम बोलते हैं मेक मतलब बनाने के लिए, करने के लिए भी बोलते हैं, और नॉइज़ मतलब आवाज़, तो डोंट मेक नॉइज़। इसी प्रकार इंग्लिश में हम अलग-अलग वर्ब या अलग-अलग तरीके से एक ही चीज़ को बोलते हैं, तो कहने का आशय सेम होना चाहिए, शाब्दिक अर्थ कुछ भी हो सकता है। जैसे मेक का अर्थ होता है बनाना, तो यदि शाब्दिक अर्थ पे जाएंगे तो डोंट मेक नॉइज़, आवाज़ मत बनाओ, परंतु कहने का आशय क्या है कि आवाज़ मत करो। कभी भी झूठ मत बोलो, नेवर लाई, तो कभी भी मत करो ऐसा करो, तो कौन सा शब्द हम यूज़ करेंगे, नेवर, तो नेवर लाई। कभी भी यह मत खरीदना, कभी भी यह मत खरीदना, नेवर बाय दीज. कभी भी वहाँ मत जाना, नेवर गो देयर. तो नेगेटिव को हम दो प्रकार से बनाते हैं, डोंट और नेवर से। तो ये थे डायरेक्ट सेंटेंस के तीनों प्रकार, इन्हें तीनों प्रकारों में इन सेंटेंस को बोला जाता है। अगले वीडियो में हम डायरेक्ट सेंटेंस के बहुत सारे और एग्जाम्पल देखेंगे और हम अलग अर्थ के लिए और किन किन शब्दों को अदर वर्ड्स में जोड़ते हैं वर्ब के बाद में, वो भी हम धीरे धीरे अगले वीडियोस में देखेंगे। तो डायरेक्ट सेंटेंस सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है आपके इंग्लिश सीखने का, और इंग्लिश सीखना है तो आपको इन वीडियोस को देखना होगा और इन डायरेक्ट सेंटेंस की सबसे अधिक प्रैक्टिस करना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा सेंटेंस बनाकर बोलकर प्रैक्टिस करना होगा।
यदि आप फुल कोर्स देखना चाहते हैं तो यहाँ चैनल के नाम पर क्लिक करें, जिससे आप चैनल पर पहुँच जाएंगे। जहाँ प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको कोर्सेज की लिस्ट मिल जाएगी, जिस पर क्लिक करके आपको कोर्स के सारे वीडियो क्रम से मिल जाएंगे। इन वीडियो को क्रम से देखें और घर बैठे सीखें। यदि आप इसी प्रकार की वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, बनने वाली बेल बटन को क्लिक करें, ऑल पर क्लिक करें, जिससे आपको आने वाले नए वीडियो नोटिफिकेशन के साथ मिलते रहेंगे और आप सीखते रहेंगे। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो यहाँ क्लिक करके लाइक करें, इस बटन पर क्लिक करके दोस्तों के साथ शेयर करें। आप भी सीखें, सभी सीखें। Thank you for watching.